हाई फ्रेंड्स यू नेक्ष्ट में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में बात करेंगे DDA एक्जाम के बारे में तो फ्रेंड्स आपको बता दू कि RTI का रिपलाई आ चुका है और DDA में जो है प्रोटल कितने फॉर्म पर है अलग-अलग पोस्ट के लिए तो आपको इस वीडियो में ये पता चलेगा और आपके लिए जानना बहुत जरूरी है चुकि जब आपको पता रहेगा कि कितना competition है कितने फॉर्म डलने है उसे साब से आप अपनी तयारी करेंगे तो आपको ये ओफिसियल मैं दिखाने जा रही हूँ तो आपको इस वीडियो में मैं आपको एसो हॉटी कल्चर, सर्वेयर, स्टेनोग्राफर, पतवारी, जेसे, जूनियर सेक्रेटरियर एसिस्टेंट और माली इस छे पोस्ट का जो है कितने फॉर्म पड़े हैं वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ तो आप इसको इसे ये अंदाजा लग जाएगा कि कितना कॉंपेटिशन है और आपको कितनी तयारी करनी है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले एक बाद अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए दोस्तों के साथ शेयर किजिए तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आप ये देखिए friends यहाँ पर ये जो है reply जो आया है वहाँ से RTI का वो ये है तो आपको मैं बता दू टोटल नंबर ओफ फॉर्म ये देखिए friends आप SO Horticulture के लिए सबसे पहले ये देखिए 14208 फॉर्म पढ़ा है surveyor के लिए 311, stenographer के लिए 3548, पटवारी के लिए 80,196, JSA Junior Secretariat Assistant के लिए 33,487, माली के लिए 71,515 तो आप यहाँ स्क्रीन पेस को देख सकते हैं तो आपको ये पता चल गया होगा कि कितना competition है, कितने ज़्यादा form पढ़े हैं, किस-किस post के लिए और ऐसो होटी कल्चर वाले तो देख लें, यहाँ बस 48 seat के लिए 14208 फॉर्म पढ़े हैं तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा competition है और आपको कितनी तयारी करनी है और मैं friends आपको यह दिखा दू, यह देखिए यहाँ पर जो है category wise breakup है कि कितने कौन से post के लिए है तो कुछ का reply आया है और कुछ का नहीं आया है, तो यह देखिए friends सबसे पहले नंबर के पटवारी का तो पटवारी के लिए टोटल 80,000 में जेनरल के लिए 20,000, EWS के लिए 26,000, OBC के लिए 16,244 आप यह देख सकते हैं फिर इसी तरह junior secretariat assistant JSA के लिए टोटल 53,000 में जो है जेनरल की 1200 और माली के लिए आप देखिए friends टोटल 71,000 में जेनरल का जो है 8918 है OBC का 12,000 आप इसी तरह देख सकते हैं यह तो तीन post का जो है category wise breakup है तो आपको चलिए एक बार फिर से यह दिखा दे आप यह देख के आप ए screen shot ले सकते हैं इसका आप यहां से screen shot ले लिजिए तो आपको इसका आप देख सकते हैं बार बार आपको बार बार वीडियो नहीं देखना पड़ेगा और आप यहां से इसका अंदाजा लगा सकते हैं तो friends आप प्लीज ए screen shot लेके रख लिजिए तो मैं यही पर वीडियो को खत्म करती हूँ फिर आप मुलाकात होगी अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग